दरअसल गुरु और राहु के गुरु चांडाल दोष का जो ये शब्द था, ये वस्तुतः इन लोगों ने किए हैं जो ब्राह्मण नहीं थे और ज्योतिषी थे। ये बात बहुत विवाद खड़ा कर सकती है, पर यह बात कहने की मैं हिम्मत रखता हूं कि वस्तुतः गुरु राहु का चांडाल दोष इन लोगों ने बताया जो वस्तुतः ब्राह्मण तो नहीं थे पर ज्योतिष का काम करते थे, और इन्होंने इनका नाम देकर के खूब धन कराया है, खूब धन कमाया है, खूब पूंजीपति बने हैं, डराया है लोगों को। वस्तुतः गुरु अच्छे ग्रह हैं, अच्छे के साथ अच्छा जाएगा तो अच्छा होगा। हाँ, अब वो कितने अच्छे हैं, उनके अंदर कितनी अच्छाई है, इसके अंदर कितनी बुराई है, ये बात इस बात पे निर्भर करेगी कि गुरु और राहु किस राशि में बैठे हैं, किस अंश पे बैठे हैं, किस नक्षत्र में बैठे हैं। अब उनका जो फल होगा वो प्रायः किसी दूसरे ग्रह से आता हुआ दिखेगा। तनया मातृपित्रोश्च भक्तिहीना दुराशयाः अविद्या पाठका नित्यं रोगग्रसित देहकाः। प्रियदर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज आप लोगों के सामने एक बड़ा ही विचित्र विषय लेकर के उपस्थित हूं। आज के कार्यक्रम में मैं आपसे चर्चा करूंगा, ये एक बड़ा ही विचित्र और बहुत ही आ, बेहतर विषय है। ये विषय इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि कई बार हम लोगों ने या हमारे ज्योतिष शास्त्र में इसको बड़ा ही बदनाम भी किया है और इसके नाम पे बहुत पैसे ठगे भी गए हैं। मैंने जहां तक अपने बड़े भाइयों से और बड़े जो गुरुजन हैं या मेरे जो गुरुजी हैं उनसे इस बारे में जब कभी भी चर्चा की है तो उन्होंने भी यही बात कही कि इस युति को बदनाम एक्चुअली ज्यादा किया गया है। जैसे गुरु चांडाल है ना, तो ये जो शब्द है गुरु और चांडाल, ये इस नाम पे बहुत पैसे बहाए गए हैं और बहुत लोगों को मानसिक रूप से परेशान किया गया है। हम आज इसी बिंदु पे चर्चा करेंगे आपसे और आपको बिल्कुल निकट से ये बात समझाने की कोशिश करूंगा कि सच में ये युति कैसे काम करती है, है ना। तो इस पे एक अलग कार्यक्रम रहेगा जो प्रत्येक भाव में गुरु और राहु की युति पे चर्चा होगी कि गुरु और राहु एक साथ बैठते हैं तो युति में कैसे काम करते हैं। पर आज मैं उसकी एक भूमिका बताऊंगा कि वस्तुतः ये किसी भी भाव को कैसे प्रभावित करते हैं। एक दिन मैं अलग कार्यक्रम बनाऊंगा जो बोर्ड पे लिखा रहेगा गुरु राहु सभी भावों में बैठे रहेंगे, पर आज मैं आपसे उनकी थोड़ी सी भूमिका पे चर्चा करूंगा। साथ ही साथ अभी मैंने जो कार्यक्रम के आरंभ में जो श्लोक पढ़ा था, ये शिव पुराण के चौंतीसवें पैंतीसवें श्लोक की बात है। इसमें मैं मूलतः आपको अर्थ बताऊं कि सूत जी ने यहां पूछा है कि जितनी भी स्त्रियां रहेंगी, जितने भी ब्राह्मण रहेंगे, क्षत्रिय रहेंगे, वैश्य हैं, शूद्र हैं, ये सब जितने होंगे, ये सब अपने अपने धर्मों का पालन नहीं करेंगे और कहीं ना कहीं इनमें वर्ण संकरता का एक दोष उत्पन्न होते देखा जाएगा। इनमें कहीं ना कहीं एक दोष उत्पन्न हो जाएगा अपने कर्म को लेकर के, अपने धर्म को लेकर के, अपने व्यवहार को लेकर के, अपने सुचिता को लेकर के, अपने बुद्धि को लेकर के, अपने विनम्रता को लेकर के, अपने स्वभाव को लेकर के, अपने गंभीरता, ये सब प्रभावित होगा कली काल में। तो जब ये प्रभावित होगा तो ऐसी कौन सी सूध की जाए, ऐसा कौन सा जतन किया जाए जिससे, और जो महिलाएं होंगी वो पर पुरुष को देख करके आकृष्ट हो जाएंगी, पर पुरुष के प्रति उनके दिमाग में सदैव चिंतन चलता रहेगा। अभी मैं कल एक शाम को कुंडली देख रहा था, महिला थी, बाहर की कुंडली थी, तो उन्होंने कहा कि पंडित जी आ, मेरे पति में मेरा प्रेम बड़ा कम है, पर मैं दूसरे के प्रति बड़ा आकृष्ट हूं। उन्होंने उस व्यक्ति की भी कुंडली दिखाई, तो मैंने कहा कि ये तो सबसे पहले आप धर्म विरोध जा रहे हो, अपने शास्त्र विरोध जा रहे हो, पाप, जघन्य पाप है, तो आपको अपने पति की सेवा और अपने पति की इसका ध्यान रखना चाहिए। तो इस तरीके का जो भाव है ये आम हो जाएगा, इस तरीके के लोगों का समाज में आदर बढ़ जाएगा। लोग इसे स्वतंत्रता का नाम देकर के कि मैं इस एक ऐसे व्यक्ति से स्वतंत्र हो गई, तलाक ले लिया, ये कर लिया, उनको छोड़ दिया, उनसे ये हो गया, उससे मेरे पर, तो इस तरीके की भावनाओं की प्रबलता हो जाएगी। और इससे क्रमशः जो है वो ये रहेगा शास्त्र विरुद्ध, लेकिन उसे जो है वो विकसित बुद्धि का परिचायक मान लिया जाएगा। तो यहां पे भी ग्रंथ में यही बात आई कि जो महिलाएं होंगी, जो जातिकाएं होंगी, जो हमारी माता बहनें होंगी, उनमें कम से कम इस तरीके के व्यवहारों में अधिकता देखी जाएगी कि उनका अपने पति से प्रेम कम रहेगा, दूसरे के प्रति आकृष्ट ज्यादा हो जाएंगी, देवर के प्रति, जो बड़े लोग हैं, अपने ही रिश्तेदार सगे संबंधी जो हैं, उनसे उनका मेल बढ़ जाएगा और फिर वो अपने उस जो है वो शील की सुरक्षा नहीं कर पाएंगे, उनका सील भंग होगा, सील नष्ट होगा, है ना। तो ऐसा ग्रंथकार यहां पे वेदव्यास ने अपने पुराणों के माध्यम से हमें बताया है और कहा है कि ऐसी चीजें घटित होंगी। अब तो ये बात रही शिव पुराण की। अब मैं आपसे इस विषय पे ही चर्चा कर दूं कि गुरु और राहु की युति क्रमशः देवगुरु बृहस्पति बड़े सौम्य ग्रह हैं। हमें सबसे पहले इस युति को समझने से पहले इन दोनों ग्रहों की प्रकृति को समझना होगा। गुरु की अपनी आकृति है, विशाल काय, ध्यान से समझिए और बिल्कुल इत्मीनान से बैठिए। कोई जरूरी नहीं है कि आप ज्योतिष पढ़ते ही हो और ज्योतिषी हो, पर अपने और लोगों को समझने का और अपने जीवन को सही ढर्रे पे लाने का ये बड़ा अच्छा साधन हो जाता है। तो देवगुरु बृहस्पति का शरीर विशाल काय, भूरे बाल, और छोटी छोटी आंखें, लेकिन सुंदर आंखें। उस आंख में कोई क्रोध नहीं है, कोई काम नहीं है, कोई लिप्सा नहीं है, कोई जो है वो ईर्ष्या नहीं है, एकदम ममता का भाव है। मतलब सदैव उनमें ममत्व का भाव है। जो एक माता में ममत्व का भाव होता है, वैसे ही उस गुरु में, जिस व्यक्ति की कुंडली में गुरु अच्छे बैठे होते हैं, उसमें इस तरीके का भाव आता है। वो सदैव देना चाहता है, समाज के लिए कुछ करना चाहता है, श्रेष्ठ होता है, गतिमान होता है, मतिमान होता है, बुद्धिमान होता है, श्रद्धालु होता है, भगवत भक्त होता है, लेखक होता है, कवि होता है, पत्रकार होता है, राजनीति में महामंत्री होता है, लोगों को देने वाला होता है, उनसे प्राप्त करने की इच्छा नहीं होती। तो मैंने ये बात कही कि गुरु ऐसे हैं, है ना। आप जब गुरु के बारे में ऐसा समझेंगे, उनकी विशाल काय शरीर, चौड़ी छाती, मोटे मोटे जो है वो शरीर के अंग हैं, भुजाएं विशाल हैं, एकदम छह फुट लंबा, सात फुट लंबा, ऐसे दिव्य शरीर जिसको देख करके लगे कि इसको भगवान कैसे बना सकते हैं। जो साक्षात भगवान नारायण का प्रतिनिधि नहीं होता, वो साक्षात भगवान नारायण ही होते हैं और गुरु तुल्य होते हैं। तो ऐसे व्यक्ति का शरीर होता है। ये तो बृहद आकार, इस स्वभाव की बात की, शरीर की बात की, बृहद आकार, भूरे केस और बिल्कुल ही पीली और सफेद की मिक्सचर, वो जो होता है ना, वो ग्रेडियंट जो फील होता है, उसमें पीला और सफेद दोनों मिला हुआ है। मूछ के बाल पके हैं लेकिन भूरे हैं, ऐसा दाढ़ी जो है वो भूरी है, बाल भूरे हैं, और वो सदैव भगवान की भक्ति में लीन रहने की कोशिश करता है। वो बहुत ज्यादा एकत्र नहीं करता, लोगों को अपने पास बुलाता नहीं है। तो ये गुरु की स्थिति हो गई। और राहु कैसे हैं? तो राहु हैं जो किसी के साथ बैठेंगे तो उसके जैसे हो जाएंगे। आप समझ रहे होंगे मैं जो कह रहा हूं कि उसको छायाग्रह कहा गया। छायाग्रह कितने? दो, राहु और केतु। प्रकाशक ग्रह कितने? दो, सूर्य और चंद्रमा। पंच तारा तारा ग्रह कितने हैं? पांच हैं, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, ये पंच तारा ग्रह हैं। प्रकाशक ग्रह जो है वो सूर्य और चंद्रमा है। राहु और केतु छाया ग्रह है। तो जिसकी अपनी कोई आकृति होगी तभी तो वो छाया बनाएगा, जिसकी कोई आकृति ही नहीं है वो कैसे छाया बना सकता है? तो शास्त्रों में बात आई कि ये राहु जिसके साथ बैठेंगे उसके ही जैसे प्रकृति धारण करेंगे। ये राहु जिस राशि में बैठेंगे उस राशि का नेचर लेंगे। अगर कोई ग्रह वहां नहीं बैठा है, मान लीजिए मेष राशि में बैठे हैं, तो फिर वो मेष राशि के अधिपति मंगल के जैसे और मेष राशि की आकृति वाली उनके जो है वो स्वभाव में स्थिति आ जाएगी, जैसी मेष राशि होती है। मीन राशि में बैठे हैं तो मीन राशि के जैसे हो जाएंगे दार्शनिक। धनु राशि में बैठे हैं तो थोड़े कठोर और थोड़े जो है वो जिद्दी, ऐसे धनु राशि में, मतलब वो राशि से प्रभावित है। उसके बाद अगर उसको जो जिसके साथ वो राहु बैठे हैं उस राहु की स्थिति राहु के बैठे साथ ग्रह के साथ हो जाएगी। बुध के साथ बैठे हैं तो चंचल हो जाएंगे, चंद्रमा के साथ बैठेंगे तो इमोशनल हो जाएंगे, सूर्य के साथ बैठेंगे तो कठोर और जिद्दी हो जाएंगे, मंगल के साथ बैठेंगे तो तिकड़मी और क्रूर हो जाएंगे, कठोर हो जाएंगे, जिद्दी हो जाएंगे, उनमें हिंसा थोड़ी हो जाएगी। शनि के साथ बैठेंगे तो आलसी हो जाएंगे, दुखी हो जाएंगे, दुख देने वाले हो जाएंगे। तो ऐसे राहु की प्रकृति है। अब जरा सोच के देखिए कि अब यह पता कैसे चलेगा कि राहु गुरु के जैसे हो रहे हैं या फिर गुरु राहु के जैसे हो रहे हैं। बात तो यह भी आती है। तो ग्रंथकार कहते हैं कि डिग्री देख करके राहु कितने अंश पे हैं, गुरु कितने अंश पे हैं, दोनों के अंशों में मैंने कल शाम को जो कार्यक्रम बनाया था वो ग्रह युद्ध की बात की थी कि ग्रह कौन युद्ध में जा रहा है। ग्रहों में परस्पर आपस में युद्ध की स्थिति बनती है। जो ग्रह डिग्री में ज्यादा होता है वो ग्रह डोमिनेट करता है, उस पर हावी रहता है। लेकिन अब यहां एक बात और होगी कि जो ग्रह युवा अवस्था में है उसका बल ज्यादा रहेगा और जो ग्रह कमजोर अवस्था में है, मृतप्राय है, उसकी बलवती होने की स्थिति कम हो जाएगी। उसका अनुभव तो रहेगा पर वो डील नहीं कर पाएगा। तो यहां पे ग्रह की अवस्थाओं की भी चर्चा होती है कि ग्रह की अवस्था किसकी ज्यादा है। अगर गुरु की अवस्था युवा है, कुमार है और राहु अगर मृतप्राय है या बिल्कुल ही अस्त होकर के खराब होकर के बैठे हैं तो गुरु वहां ज्यादा बल देंगे। मतलब वो राहु अब ये निर्णय करेगा, ये नहीं करेगा, अब गुरु वहां निर्णय करेंगे कि मैं तुम्हारे जैसा नहीं, तुम मेरे जैसा फल करोगे। अब ये तो बात रही डिग्री की। दूसरी बात कि वहां पे गुरु जो हैं वो अपनी राशि में बैठे हैं तो जो है वो निश्चित रूप से गुरु का बल ज्यादा होगा। अब गुरु अगर शत्रु की राशि में बैठे हैं तो अब वो राहु के द्वारा पराजित हो जाएंगे। अब राहु, और मान लीजिए अगर राहु मिथुन राशि में बैठे हैं, अगर राहु मिथुन राशि में बैठे हैं और गुरु के संग बैठे हैं और गुरु डिग्री में कमजोर हैं, राहु डिग्री में अवस्थागत 15 है, 16 है, 12 से लेकर के 18 के बीच का है या 6 से लेकर के 18 के बीच का है और गुरु जो है वो डिग्री में कम है, 6 से नीचे हैं या 24 से ऊपर हैं, है ना, तो अवस्था उनकी कमजोर हो गई। और राहु जो है और गुरु कहां बैठे, मिथुन राशि में, या ये युति मान लीजिए कुंभ या मकर में हो गई या तुला में हो गई या वृषभ में हो गई, तो ये गुरु की शत्रु राशियां हैं। तो अब यहां गुरु जो होंगे वो प्रभाव तो देंगे लेकिन कमजोर देंगे। अब वहां पे गुरु के गुरु का जो प्रभाव रहेगा वो 20 से 25% का मिलेगा। मतलब कहने का अर्थ है कि ये बात इस बात पे निर्भर करेगी कि गुरु और राहु के बीच के अंश की स्थिति कैसी, कितने डिग्री पे बैठे हैं, राशि कौन सी है। शत्रु की राशि है तो राहु हावी होंगे, क्योंकि राहु शनिवत होते हैं। तो अगर कुंभ राशि में या मकर राशि में बैठेंगे तो राहु शनि से प्रभावित हैं तो राहु हावी होंगे ज्यादा। अब उस दशा काल में अगर मान लीजिए गुरु की भी दशा आती है और गुरु अगर मकर या कुंभ में बैठे हैं, राशि में गुरु कमजोर हैं, तो अब राहु प्रभाव में ज्यादा एक्टिव हो जाएगा और व्यक्ति के प्रभाव को, व्यक्ति के समाज समाज के प्रभावित करने की प्रभावों को, उसका ऑरा जो है, उसका व्यवहार है, वो गुरु से, राहु से प्रभावित होता आएगा। राहु से प्रभावित होकर के गुरु अब वहां पे कमजोर हो जाएंगे। अब वो बिलबिलाएंगे, वो कहेंगे कि मेरे पास बल कम है, दूसरी बात आती है कि अगर rahu जिस नक्षत्र में बैठे हैं, ये नक्षत्रों की बात अब हो जाएगी कि rahu जिस नक्षत्र में बैठे हैं, अगर उस नक्षत्र के अधिपति उस कुंडली में कारक ग्रह बनते हों, है ना, जैसे पंचमेश और त्रिकोण के अधिपति होते हों, नौमेश या लग्नेश होते हों या लग्नेश के मित्र होते हों, और अगर गुरु उस कुंडली में अकारक होते हों, छठवें, आठवें, तीसरे, बारहवें या एकादशवें के अधिपति होते हों, तो वो rahu गुरु को अब कमजोर करने वाला हो जाता है। समझ रहे होंगे आप। दूसरी बात है कि अगर ये युति जिस भी भाव में हुई है और अगर वो युति जिस भाव में हो रही है उस भाव के प्रभावों को थोड़ा अनियंत्रित भी करती है, क्योंकि rahu जो है वो वक्र गति से चलते हैं, तो उस भाव का प्रभाव वो थोड़ा कमजोर या पीछे ले जाते हुए महसूस करते हैं, या उस भाव में जो गुरु का प्रभाव जितना नेचुरली मिलना चाहिए था उतना नहीं मिलता है। अब आप लोगों को एक कठोर बात कहता हूं जो आप लोगों को थोड़ी अच्छी भी नहीं लगेगी और बुरी भी लगेगी, वो क्या है? दरअसल गुरु और rahu के गुरु चांडाल दोष का जो ये शब्द था, ये वस्तुतः इन लोगों ने किए हैं जो ब्राह्मण नहीं थे और ज्योतिषी थे। ये बात बहुत विवाद खड़ा कर सकती है, पर यह बात कहने की मैं हिम्मत रखता हूं कि वस्तुतः गुरु rahu का चांडाल दोष इन लोगों ने बताया जो वस्तुतः ब्राह्मण तो नहीं थे और ज्योतिष का काम करते थे, और इन्होंने इनका नाम देकर के खूब धन कराया है, खूब धन कमाया है, खूब पूंजीपति बने हैं, डराया है लोगों को। वस्तुतः गुरु अच्छे ग्रह हैं, अच्छे के साथ अच्छा जाएगा तो अच्छा होगा। हां, अब वो कितने अच्छे हैं, उनके अंदर कितनी अच्छाई है, इसके अंदर कितनी बुराई है, ये बात इस बात पे निर्भर करेगी कि गुरु और rahu किस राशि में बैठे हैं, किस अंश पे बैठे हैं, किस नक्षत्र में बैठे हैं। अब उनका जो फल होगा वो प्रायः किसी दूसरे ग्रह से आता हुआ दिखेगा। समझ रहे होंगे आपकी बात। अब वो स्वतंत्र नहीं हो गए फल देने के लिए। तो बेसिकली ये जो ग्रह हैं वो व्यक्ति को कई बार जिद्दी बनाते हैं, कई बार हठी बनाते हैं, कई बार ईर्ष्यालु बनाते हैं, कई बार क्रोधी बनाते हैं, कई बार लालची बनाते हैं, कई बार वो व्यक्ति को आलसी और कई बार उसका प्रभाव कमजोर होता है। पर यह गुरु rahu की युति का प्रभाव है। लेकिन कब? जब rahu गुरु पे हावी होंगे डिग्री में, नक्षत्र से, राशि से, तब, अन्यथा नहीं। अन्यथा गुरु का प्रभाव 75% तक व्यक्ति को मिलता रहता है। 25% गुरु का rahu का संबंध खराब जरूर, लेकिन इसका अर्थ यह नहीं है कि यह गुरु चांडाल दोष है। यह गुरु चांडाल दोष नहीं है, यह दोष सिर्फ उन लोगों के द्वारा बताया गया है जो वस्तुतः गैर ब्राह्मण ज्योतिषी थे। ब्राह्मणों ने इसका कभी भी यह नहीं बताया है। हां, जो व्यापारी है और जो निश्चित रूप से इस ज्योतिष शास्त्र से धन कमाना चाहता है, लोगों को डरा करके इसकी पूजा पाठ की शांति करा करके इसके माध्यम से धन कमाना चाहता है, उन्होंने ही इसका जो है वो गुरु चांडाल दोष बताया। मैंने आज तक जितनी कुंडलियां देखी हैं, यूट्यूब पे मैंने सबसे ज्यादा कुंडली विश्लेषण किया है, तीन हजार 3400 कार्यक्रम बने जिसमें सबसे ज्यादा कुंडली विश्लेषण ही किया है, उसमें मैंने कभी भी आज तक कुंडली विश्लेषण में गुरु राहु का चांडाल दोष नहीं बताया है। युति बताई है, गुरु और राहु युति में है और वो एक दूसरे से कैसे प्रभावित है। राहु क्योंकि उसकी अपनी कोई आकृति नहीं है, चतुर्थ के राहु, पंचम के राहु, दसम के राहु, एकादशवें के राहु, केंद्र के राहु, लग्नेश के साथ के राहु की स्थिति, योग कारक ग्रह के साथ लग्न राहु की स्थिति, ये बहुत अच्छी मानी जाती है। इस वजह से इस पे एक अलग और से कार्यक्रम बनाऊंगा। ये कार्यक्रम मैं पूरे तरीके से कह सकता हूं कि आप लोगों के मन को बहुत ही ज्यादा भ्रम से दूर करने में और भ्रम को बाहर निकालने में आपकी मदद करेगा और निश्चित रूप से इस कार्यक्रम को बहुत ज्यादा तक पहुंचाने की आवश्यकता भी है। हमें राहु और गुरु के युति को ऐसे बदनाम करने का कोई आ, दोष नहीं लगाना चाहिए। गुरु हैं वो साक्षात स्वतंत्र हैं, वो अपने प्रभाव में आकर के दूसरों को प्रभावित कर देंगे, वो प्रभावित नहीं हो सकते। वो साक्षात धर्म है, वो साक्षात साक्षात जो है वो वेद के ज्ञान हैं, वो साक्षात देवों के देव हैं, देवताओं के गुरु हैं। उनको प्रभावित करने के लिए बहुत बलवान होना पड़ेगा, उनको प्रभावित करने के लिए बहुत ज्यादा बलवान होना पड़ेगा, तब जाकर के ये एक युति जो खराब करेगी ऐसा कुछ बताया जाता है। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।